नमस्कार, News Abtak में आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, गूगल प्ले स्टोर से ऐप को डाउनलोड करें और सीधे वेबसाइट पर जाकर आप हमारे समाचारों को देख सकते हैं। बिंद क्षेत्र में बरगी के जल को लेकर नौगौद के पास स्थित सिद्ध हनुमान मंदिर खैरूआ सरकार में किसानों की महापंचायत बुलाई गई और संकट मोचन भगवान हनुमान को ज्ञापन सौंपा गया। हम बता दें, खैरूआ सरकार एक प्रसिद्ध और सिद्ध पीठ है, जहां के स्वामी हनुमान जी महाराज हैं और इस स्थान को खैरूआ सरकार के नाम से जाना जाता है। इसी स्थान पर आज नगौद के पूर्व विधायक रामप्रताप सिंह ने बरगी संघर्ष समिति बनाकर बरगी जल सतना जिले में लाकर मंदाकिनी में मिलाने की शपथ खा चुके हैं। हम बता दें, बरगी एक बड़ा प्रमुख मुद्दा हमेशा हर चुनाव में रहता है, लेकिन आज तक सतना जिले को बरगी का पानी नहीं मिल पाया, जिसके चलते 20 जनवरी को महापंचायत बैठाने का ऐलान किया गया है और किसानों को लेकर अब इस पर रणनीति बनाई जाने लगी है। सतना जिले की जीवन रेखा मानी जा रही बरगी दाईं तट नहर का निर्माण अधर में अटका हुआ है। कटनी जिले के सलीमनाबाद के पास नहर का काम रुका है। ऐसे में टनल प्रोजेक्ट यदि तय समय में सफल नहीं हुआ तो प्रदेश सरकार इस पर अपने ओपन चैनल बनाकर पानी लिफ्ट करने का प्लान तैयार कर रही है, जो बरगी संघर्ष समिति को स्वीकार नहीं है। बरगी नहर की शुरुआती लड़ाई लड़ने वाले पूर्व विधायक रामप्रताप सिंह ने भिंड में बरगी नहर से नर्मदा जल लाने की मुहिम शुरू की है। पिछले 40 सालों से बरगी नहर का निर्माण चल रहा है, लेकिन आज तक पूरा नहीं हुआ। यदि अनुबंध की माने तो उसकी शर्तों के अनुसार 2024 में इसी जल का उपभोग यदि प्रदेश सरकार नहीं कर पाई तो नर्मदा का जल गुजरात के हिस्से में चला जाएगा। ऐसे में अब बरगी नहर को लेकर भिंड के किसान आंदोलन शुरू कर चुके हैं और इसी तारतम्य में आज विशाल महापंचायत आयोजित हुई और खैरूआ सरकार से मन्नत मांगी गई। इस पर रामप्रताप सिंह ने स्पष्ट रूप से कहा है कि ये राजनीति का विषय नहीं है, जिले के विकास का विषय है और इसको राजनीतिक दृष्टिकोण से न देखकर सभी लोग एक होकर और इस बरगी जल को लाने के लिए प्रयासरत हों और इसके लिए अब 20 जनवरी को महापंचायत का ऐलान किया है।
हमारा केवल एक ही उद्देश्य है कि सतना की सूखी धरती में नर्मदा जल शीघ्र आए और यहाँ की सूखी धरती के कोख में पानी आने से हमारी आने वाली पीढ़ी और हमारे यहाँ के लोग खुशहाल हो जाएँगे। जिस तरह आज पंजाब के किसान खुशहाल हैं, उस तरह हमारे सतना रीवा की धरती में पानी आने से, विंध्य की धरती में पानी हमारा ये एरिया खुशहाल हो जाएगा। इसलिए दिया कि ये ज्ञापन बार बार आप लोगों के माध्यम से और ज्ञापन सरकार को हम चिट्ठी लिख चुके, चिट्ठी के जो मुख्यमंत्री का जो उत्तर आया, वह उत्तर मैंने, मैं तो ये सोच रहा हूँ कि यह उत्तर पर्याप्त नहीं है और इसके मत्थे पानी नहीं आना है तो अब हम विवश होकर के हनुमान जी की सेवा में आए हैं। जब हमारी कोई नहीं सुन रहा तो खैरुआ सरकार ही हमारे इस संकट मोचन संकट मोचन संकट को दूर करेंगे, इस विश्वास के साथ यहाँ हाजिर हुआ। जी, हम चाहते हैं कि जब नर्मदा जल क्षिप्रा में जा सकता है, क्षिप्रा नदी में नर्मदा का जल डाल दिया गया तो नर्मदा जल मंदाकिनी में क्यों नहीं मिल सकता? वो तो बहुत थोड़ा सा ही अंतर है। अगर वहाँ पर एक माइक्रो लिफ्ट बना दी जाएगी तो वहाँ से नर्मदा जल मंदाकिनी में पसिन्नी जी में चला जाएगा और ये बहुत ही आसान तरीका है। उसका हमने इंजीनियरों से बात किया है और हम जानते हैं अगर कोई हमसे इसकी जानकारी लेगा तो हम उनको बता देंगे।
अब देखना होगा कि अब यह संघर्ष कितना रंग लाता है। निश्चित रूप से माना जाए तो सतना जिले के सभी जनप्रतिनिधियों को एक होकर और किसानों को एक होकर इस जल को लाने के प्रयास किए जाने चाहिए ताकि इस जिले सहित अन्य जिलों को भी लाभ मिले। News Abtak की विशेष रिपोर्ट, News Abtak से वरुण शर्मा।